सो, इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं पिस्टिल, मेगास्पोरेंजियम एंड एम्ब्रियो। तो यहाँ पे आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये एक डाइसेक्टेड हिबिस्कस फ्लावर की पिस्टिल है और जिसमें आप देख सकते हैं कि ओवरी, ये ओवरी है। सेकेंड जो ये वाला डायग्राम है ये multicarpellary syncarpous pistil of papaver है। थर्ड ये multicarpellary apocarpous gynoecium of माइशिएला है और ये एक टिपिकल Anatropous ovule का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है। तो अब ये सारे टर्म्स क्या हैं? Syncarpous, multicarpellary, unicarpous. So let's see all these terms. तो जब जो गाइनोशियम होती है उसमें केवल एक पिस्टल प्रेजेंट होती है तो ऐसी गाइनोशियम को Monocarpellary gynoecium कहते हैं, जैसा कि हिबिस्कस की फ्लावर में होता है। Multicarpellary gynoecium वो गाइनोशियम होती है जिसमें मल्टीपल पिस्टल होते हैं, ठीक है। तो अगर मैं वही वाला डायग्राम आपको फिर से दिखाऊं, देखो यहाँ पे ये वाले ये वाले डायग्राम में आप देखो, ठीक है, ये एक Multicarpellary gynoecium है जिसमें ये इतने सारे कार्पल्स हैं, लाइन से सारे ये कार्पल्स जो है वो अरेंज्ड है, ठीक है। अब ये जो Multicarpellary पिस्टिल होती है ये आ, दो टाइप की हो सकती है, एक तो Apocarpous और एक Syncarpous. एपो और सिन का क्या मतलब है? एपो का मतलब होता है अलग अलग, डिफ्रेंशिएटेड, सिन का मतलब होता है एक साथ जुड़े हुए, एंड कार्पस is carpel, ठीक है। तो जब बहुत सारे पिस्टल एक फ्लावर की सेपरेट होती हैं, जैसे कि lotus और rose में, तो ऐसी पिस्टल्स को Apocarpous Apocarpous gynoecium कहते हैं, ठीक है। Syncarpous क्या होता है? जबकि several pistil of the same flower are fused, एक संग फ्यूज होती हैं, तो उसे Syncarpous कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है tomato, ठीक है। फिर फ्लावर को पिस्टिल की गाइनोशियम की पोजीशन के बेस पे तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है, Epigynous flower, hypogynous flower, perigynous flower, ठीक है। तो अब जरा ये डायग्राम्स को ध्यान से देखिए, ये देखिए, ठीक है। तो ये एक Hypogynous flower है, Hypogynous flower जिसमें ओवरी सुपीरियर होती है। देखो ये दो टर्म से मिलके बना है, hypogynous, hypo is below, hypo का मतलब होता है बिलो, ठीक है, और गाइनस इज गाइनोशियम। तो जब पूरा फ्लावर गाइनोशियम के नीचे है, जो बाकी के होल्स हैं कैलिक्स, कोरोला और एंड्रोशियम, जब ये ओवरी के नीचे से ओरिजिनेट होते हैं और ओवरी सबसे ऊपर की पोजीशन पे होती है, सुपीरियर पोजीशन पे होती है, उस कंडीशन को Hypogynous फ्लावर बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ओवरी, बाकी जो होल है ओवरी के नीचे से बिगिन हो रहे हैं, ठीक है। तो इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, hypogynous flower. I hope it is clear. Next है perigynous. Perigynous ovary half inferior. Ovary inferior है मतलब बाकी के जो होल्स हैं वो ओवरी के ऊपर से इनिशिएट हो रहे हैं। ये ओवरी बिल्कुल यहाँ नीचे की पोजीशन में है और बाकी के ये जो होल्स हैं ओवरी के ऊपर से इनिशिएट हो रहे हैं, ठीक है। ये हाफ इंफीरियर इसलिए कहलाती है क्योंकि ये पूरी तरीके से अंदर नहीं है, ओवरी का कुछ पार्ट जो है अभी भी बाहर है, राइट। यहाँ पे देखिए एपीगाइनस, एपी का मतलब होता है ऊपर, अबव, ठीक है, और gynous, gynous is again what, ovary. तो जब ओवरी पूरी तरीके से इंफीरियर है, ये जो थैलेमस है एक क्लोज, अ, चैम्बर लाइक बना रहा है जिसमें ओवरी जो है वो अंदर एम्बेडेड है। तो इस कंडीशन में इस तरीके के फ्लावर्स को Epigynous फ्लावर बोलते हैं। So I hope it is clear to all of you now, right? So next is megasporangium ovule, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा एक कंपैरिजन टाइप करते हैं, ठीक है, जो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है ये स्पोरेंजियम एंड ऑल, तो ये आपको समझने में हेल्प करेगा। तो हमने मेल सिस्टम के बारे में ऑलरेडी स्टडी किया है और अभी हम फीमेल सिस्टम के बारे में स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्चुअली यहाँ पे मुंह से सिस्टम ही निकलता है, बट the thing is कि, अ, plants में सिस्टम नहीं होते हैं, होते हैं बट ये जो फ्लावर है वो सिस्टम नहीं है, ठीक है। So, uh, so avoid that word system. तो हमने मेल, अ, माइक्रोस्पोरेंजियम के बारे में बात किया था। तो जो मेल गैमीट होता है वो छोटा होता है काफ़ी, और जो मेल, अ, गैमेटोफाइट वगैरह होते हैं वो भी सब काफ़ी छोटे होते हैं, जो स्पोर बनते हैं वो भी छोटे होते हैं, इसलिए इन्हें माइक्रोस्पोरेंजियम या माइक्रोस्पोर्स बोलते हैं। तो जो माइक्रोस्पोरेंजियम थी वो क्या थी, माइक्रोस्पोरेंजियम किसे बोल रहे थे हम, पोलन सैक को बोल रहे थे, ठीक है। पोलन सैक में हमारे, पोलन सैक में हमारे क्या बने, माइक्रोस्पोर, ठीक है, ये माइक्रोस्पोर कैसे बने? ये माइक्रोस्पोर बने थे by the process of meiosis, right. Microspore tetrad बना था, याद हो तो, ठीक है। फिर वो माइक्रोस्पोर टेट्रेड जो है वो अलग-अलग होके मेल गैमेटोफाइट बनाता है। हर एक माइक्रोस्को-, माइक्रोस्पोर एक मेल गैमेटोफाइट बनाता है। तो ये मेल गैमेटोफाइट बने। जो मेल गैमेटोफाइट क्या थे? हमारे पोलन ग्रेन, ठीक है। अब ये जो पोलन ग्रेन है इसके अंदर माइटोसिस से, पोलन ग्रेन में माइटोसिस से कौन डेवलप हुआ? Male gamete. ऑलराइट, अब बात करते हैं हम इधर फीमेल पार्ट्स की। सो फीमेल में ये कहलाते हैं मेगास्पोरेंजियम। मेगास्पोरेंजियम क्या है? ovule. मेगास्पोरेंजियम में मियोसिस होगा और बनेंगे मेगास्पोर, ठीक है। यहाँ पे चार माइक्रोस्पोर बन रहे थे, चारों के चारों फंक्शनल थे और एज अ रिजल्ट चार, अ, गैमेटोफाइट डेवलप हो रहे थे। यहाँ चार मेगास्पोर बनेंगे जिनमें से सिर्फ एक फंक्शनल रहेगा और एक ही female gametophyte डेवलप होगा। और ये जो female gametophyte डेवलप होगा उसे हम बोलेंगे embryo sac. और इस embryo sac में as a result of mitosis develop होगा फीमेल गैमीट, ठीक है। तो पोलन सैक का होमोलोगस स्ट्रक्चर यहाँ पे फीमेल में है ovule. Male gametophyte that is pollen grain का होमोलोगस स्ट्रक्चर यहाँ पे है embryo sac, ठीक है। सो कुछ क्ल-, कुछ समझ में आ रहा है, कुछ क्लैरिटी मिल रही है? चलो थोड़ा बहुत भी अगर समझ में आया होगा तो दैट्स गुड। अब हम डिटेल में देखते हैं हर चीज को। तो अब एक एक करके अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं megasporangium that is ovule. अब मैं जगह जगह पे वापस से इसको प्लांट से कंपेयर करती चलूंगी ताकि you don't get confuse, ठीक है। अ, प्लांट के मेल पार्ट से कंपेयर करती चलूंगी so that you don't get confuse. तो ovule जैसा कि अभी अभी हमने देखा था, इसका होमोलोगस स्ट्रक्चर मेल में क्या होता है? Pollen sac, right. Ovule में एक छोटा सा होल होता है, इस होल को बोलते हैं micropyle.
ठीक है, इस होल का क्या काम होता है? इस होल का काम होता है in most of the cases इस micropyle का काम होता है कि जो pollen tube आएगी उसको रीडायरेक्ट करेगा ये टुवर्ड द एग सेल। ठीक है, आज as I said in most of the cases depends on कि किस टाइप की फर्टिलाइजेशन हो रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फर्टिलाइजेशन होते हैं प्लांट में, ठीक है, पोरोगेमी, चेलिजोगेमी, तो that is the other thing, but most of the time porogamy होता है जिसमें pollen tube जो होती है इस micropyle के थ्रू एंटर करती है ovule के अंदर। इस micropyle के जस्ट ऑपोजिट एंड पे this one is known as chalaza. ठीक है, इस एंड इसको बोलते हैं chalaza. ठीक है, इसके अंदर ये जो टिश्यू है ovule के अंदर, ये बीच में ये स्पोरोजीनस टिश्यू है, Nucellus. ठीक है, Nucellus. इस Nucellus की कोई एक स्पेसिफिक सेल सेल जो है वो मेगास्पोर मदर सेल की तरह बिहेव करती है। ये जो Nucellus है ये पूरा स्पोरोजीनस टिश्यू है। ठीक है, इसकी कोई सेल बिहेव करती है as a megaspore mother cell. ठीक है, मेगास्पोर मदर सेल। और बाकी जो सेल्स होती है ना Nucellus की, they are very rich in cytoplasm and they behave as a nutritive tissue. ये Nucellus है, न्यूक्लियस नहीं है, ध्यान से स्पेलिंग। ठीक है, अब जो मेगास्पोर मदर सेल थी उस मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस हुआ और as a result of meiosis four megaspore बने, जिसमें से केवल एक फंक्शनल रहा, बाकी तीन डीजनरेट हो गए। और उस एक फंक्शनल मेगास्पोर ने बनाया female gametophyte. ठीक है, ये जो female gametophyte है ये है ये embryo sac. So this embryo sac is what? This is female gametophyte. मैंने पिछली क्लास में भी बताया था गैमेटोफाइट का क्या मतलब होता है। प्लांट का वो पार्ट जो गैमीट बियर करता है उसे गैमेटोफाइट कहते हैं। लोअर plants में जो कि क्रिप्टोगेम्स होते हैं उनमें मेन जनरेशन गैमेटोफिटिक होती है और स्पोरोफिटिक जनरेशन गैमेटोफाइट के ऊपर डिपेंड करती है। यहाँ पे हायर प्लांट में गैमेटोफिटिक जनरेशन जो होती है वो स्पोरोफाइट पे डिपेंड करती है, हायर plants में, एंजियोस्पर्म में। ठीक है, सो funicle हमने देख लिया। Hilum, hilum क्या है? तो ये funicle और ovule के बीच का जो जंक्शन होता है, ये कॉनकेव, ये जो कॉनकेव सा कट है, इसे Hilum बोलते हैं। Integument, Integument ये रही protective covering, ये जो Nucellus है इसकी जो ये protective covering है, जस्ट अ मिनट, सो <clears throat> ये है Integument. सो डिपेंडिंग अपॉन कि कौन सा प्लांट है, ये Integument की दो या तीन लेयर हो सकती है। यहाँ पे ये दो लेयर है Integument की, ये एक protective covering है। Micropyle हमने देख लिया, chalaza हमने देख लिया, Nucellus हमने देख लिया, embryosac के बारे में हमने बात कर ली, ठीक है। <clears throat> Next है megasporogenesis and megagametogenesis. Megaspore, पहले, पहले megasporogenesis देखेंगे कि मेगास्पोर कैसे बन रहा है, फिर उसके बाद Megagametogenesis देखेंगे कि megagametophyte कैसे बन रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसे बहुत ध्यान से सुनना, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग भी है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया, जो Nucellus होता है वो स्पोरोजिनस टिश्यू होता है, तो उसकी कोई भी एक सेल megaspore मदर सेल की तरह बिहेव करती है, ठीक है। तो hypodermal cell of nucellus toward micropylar end, micropyle के साइड वाली जो सेल होती है वो प्राइमरी आर्कीस्पोरियो, आर्कीस्पोरियल सेल की तरह बिहेव करती है, यानी मेगास्पोर मदर सेल की तरह बिहेव करती है, ठीक है। <clears throat> ये है ये बा इसके चारों ओर जो सेल्स हैं ये ovule प्राइमोडियम बनाती हैं, यानी जो Integument वगैरह जो बनाएँगी वो है ये, ठीक है। अब ये जो प्राइमरी आर्कीस्पोरियल सेल है, ठीक है, इसमें एक माइटोसिस होगा, पहले दो सेल बनेंगी, ठीक है। दो सेल कौन सी बनेगी, जो micropyle के साइड वाली जो सेल है, माइक्रोपाइलर एंड के जो साइड वाली सेल है, वो प्राइमरी पेराइटल सेल बनाएँगी, जो कि वॉल सेल में डेवलप हो जाएँगी, वॉल सेल बनाएँगी। और जैसा कि मैंने बताया जो आर्कीस्पोरियल सेल थी वो क्या बनाएँगी, Integument बनाएँगी। और ये जो प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल है, प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल, ये बेसिकली कौन है, मेगास्पोर मदर सेल, क्योंकि मियोसिस अब इस सेल में होगा, प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल में। As, as a result of meiosis चार हैप्लॉइड मेगास्पोर बनेंगे। अब आप ये जो मेगास्पोर देख रहे हो चार, ये थोड़ा सा अनइवन सा मियोसिस है, क्योंकि इसमें एक तो बड़ी सेल बनी है और बाकी तीन जो हैं साइज में छोटी हैं। क्यों? क्योंकि बेसिकली एक ही मेगास्पोर डेवलप होना है और इसीलिए ये अनइवन सा डिवीजन हुआ है, जिसमें से एक में साइटोप्लाज्म जो है सबसे ज्यादा आ गया है। तो ये जो बड़ी वाली सेल है चैलेजल एंड वाली, micropyle एंड तो ये हो गया, micropyle एंड वाली नहीं, opposite, opposite to micropyle end वाली, चैलेजल एंड वाली, ये सेल फंक्शनल मेगास्पोर की तरह बिहेव करती है। अच्छा, ये भी प्लांट के टाइप पे डिपेंड करता है कि ये जो मेगास्पोर है वो कौन सा फंक्शनल होगा, चैलेजल एंड वाला फंक्शनल होगा या फिर micropyle एंड वाला फंक्शनल होगा। इसके बेसिस पे भी plants को कैटेगराइज किया गया है। लेकिन in most of the cases जो सबसे कॉमन है उसमें चैलेजल एंड वाली जो मेगास्पोर है वो फंक्शनल रहता है, ठीक है। बाकी की जो तीन मेगास्पोर हैं वो क्या होने लग जाती है, डीजनरेट हो जाती है। अब यहाँ तक तो ये हो गया आपका megasporogenesis, मेगास्पोर बन गया। अब मेगास्पोर से फाइनली Megagametogenesis कैसे होगा, पहले गैमीटोफाइट कैसे बनेगा और फिर गैमीटोफाइट के अंदर फीमेल गैमीट कैसे बनेगा। Now next is megagametogenesis, ठीक है। तो अब ये जो फंक्शनल मेगास्पोर है ना, अब इसमें माइटोसिस होंगे, तो एक से दो, अच्छा ये माइटोसिस अभी फ्री माइटोसिस है, सिर्फ न्यूक्लियस बन रहे हैं, साइटोप्लाज्म नहीं डिवाइड हो रहा। तो एक से दो न्यूक्लियस बन गए, ये माइटोसिस वन हुआ। फिर माइटोसिस टू हुआ तो दो से चार न्यूक्लियस बन गए। फिर माइटोसिस थ्री हुआ तो चार से आठ न्यूक्लियस बन गए। अब ये आठ न्यूक्लियस में एक ऊपर से और एक नीचे से न्यूक्लियस शिफ्ट होके सेंटर में शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। ये सेंटर में शिफ्ट हो गए और बाकी के जो ये तीन तीन न्यूक्लियस हैं वो ऑपोजिट पोल्स पे रह जाएंगे। ये जो ऊपर और नीचे वाले पोल्स पे जो न्यूक्लियस हैं इनके चारों तरफ सेल वॉल फॉर्म हो जाएगी, सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल फॉर्म हो जाएंगी और ये सेल अलग-अलग हो जाएंगी। लेकिन ये जो सेंटर वाले न्यूक्लियस है ये खुले रह जाएंगे। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो तीन सेल तो चैलेजल एंड पे बन गई और तीन सेल micropyle एंड पे बन गई। मैंने थोड़ा उल्टा बोल दिया, ये नीचे वाला चैलेजल एंड है, तो तीन सेल चैलेजल एंड पे बन गई और ऊपर तीन सेल micropyle एंड पे बन गई, ठीक है। और ये जो सेंटर वाली, ये बाकी का जो बीच का पार्ट है ये बिल्कुल एक सेंटर बड़ी सेल बन गई, ठीक है। अब जो माइक्रो micropyle एंड पे जो तीन सेल बनी है उसमें से ये जो सेंटर वाली सेल है ये है एक्चुअल में फीमेल गैमेट, बाकी ये जो दो हैं वो सिनर्जिड है। और ये चैलेजल एंड पे जो तीन सेल बनी है ये हैं एंटीपोडियल सेल्स, ठीक है। तो इस तरीके से मोस्ट ऑफ द केसेस में एंजियोस्पर्म में जो मेगा गैमीट मेगा गैमीटोफाइट बनता है वो सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियस वाला होता है। ठीक है, सेवन सेल, सेवन सेल्ड कैसे? तीन ऊपर तीन नीचे, छह और सातवीं ये बीच वाली बड़ी सेल। तो टोटल कितनी सेल हुई? सेवन सेल। और न्यूक्लियस लेकिन कितने, क्योंकि बीच वाली सेल में कितने न्यूक्लियस है? दो न्यूक्लियस है, तो एट न्यूक्लियस। तो ये स्पेशलिटी है of the most of the angiospermic plant की जो female gametophyte बनने वाला है वो सेवन सेल एट न्यूक्लियस वाला होगा। So I hope it is clear all of you. Now next is, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये भी प्लांट टू प्लांट डिपेंड करता है, तो यहाँ पे बहुत सारे टाइप हैं एक्चुअल में, अ, इसके, अ, Megagametophyte के, या, अ, on the basis of megasporogenesis and megagametogenesis जो प्लांट हैं वो मोनोस्पोरिक हो सकते हैं। दो टाइप के मोनोस्पोरिक भी दो टाइप के हैं, पॉलीगोनम और ऑइनोथेरा, या फिर बाइस्पोरिक हो सकते हैं या टेट्रास्पोरिक हो सकते हैं। तो मोनोस्पोरिक जैसा अभी अभी जो हमने डिस्कस किया है उसमें क्या है, केवल एक फंक्शनल मेगास्पोर रहेगा और तीन जो है वो डीजनरेट हो जाएंगे। लेकिन इसके भी दो टाइप यहाँ पे क्लासीफाई कर सक-, कर रहे हुए हैं हमने, पॉलीगोनम और ऑइनोथेरा। ठीक है, तो ये उस बेसिस पे है कि चैलेजल एंड वाला माइक्रो मेगास्पोर फंक्शनल रहेगा या फिर, अ, micropyle वाला मेगास्पोर फंक्शनल रहेगा, तो उससे ये दो टाइप हैं। फिर, अ, नेक्स्ट आता है हमारा बाइस्पोरिक और टेट्रास्पोरिक। सो बाइस्पोरिक में दो फंक्शनल, अ, मेगास्पोर रहेंगे और टेट्रास्पोरिक में चारों, अ, जो मेगास्पोर है वो फंक्शनल रहेंगे। अडॉक्सा, अडॉक्सा में ये चार न्यूक्लियस बने और ये चारों ही अल्टीमेटली फंक्शनल रहते हैं। एक ही सेल रहती है उसके अंदर चार न्यूक्लियस रहते हैं और चारों ही फंक्शनल रहते हैं, कोई सा भी डीजनरेट नहीं होता है। तो ऑन the basis of कि कितने मेगास्पोर फंक्शनल रहेंगे, ये बेसिकली चार टाइप का है। ठीक है, फिर Megagametogenesis कैसे हो रहा है, ये सिंगल वाला तो हमने देख लिया, जब सिंगल मेगास्पोर फंक्शनल रहता है तो उस केस में क्या होता है, सिंगल मेगास्पोर फंक्शनल रहता है। पॉलीगोनम वाला अभी अभी हमने देखा है, तो पॉलीगोनम वाले में हमने क्या देखा है कि पहली बात तो, अ, चैलेजल एंड वाला मेगास्पोर फंक्शनल रहता है, फिर उसमें माइटोसिस होते हैं एक से दो, दो से चार, चार से आठ न्यूक्लियस बनते हैं, फिर आठ में से दो सेंटर में आ जाते हैं और दोनों ऑपोजिट एंड्स पे तीन तीन सेल्स बन जाती हैं। ठीक है, ऑइनोथेरा वाले में, अ, पहला माइटोसिस हुआ, दो न्यूक्लियस बने, दूसरा माइटोसिस हुआ, चार न्यूक्लियस बने। अभी ये, ये जो दो न्यूक्लियस बने थे पहले माइटोसिस में, ये ऑपोजिट एंड पे नहीं गए, रादर ये संग ही रहे। और दूसरा माइटोसिस हुआ तो चार, अ, न्यूक्लियस बन गए, और तीसरा माइटोसिस फिर इसमें होता ही नहीं है, और इन चारों में से ये एक सेंटर में आ गया। सेंटर में आने के बाद इसमें माइटोसिस हुआ और ये एक से दो न्यूक्लियस बन गए। और बाकी ये तीन जो हैं उनमें से दो सिनर्जिड्स बन गई और एक सेंटर वाली एग सेल बन गई। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है ऑइनोथेरा का। उसके बाद नेक्स्ट है बाइस्पोरिक एलियम टाइप का। तो इसमें एक से दो न्यूक्लियस बने, सॉरी यहाँ पे हम देख रहे थे, तो ये दो फंक्शनल मेगास्पोर हैं इसमें। सो नेक्स्ट है बाइस्पोरिक एलियम टाइप का। तो एलियम में क्या हुआ, हमें पता है कि दो फंक्शनल मेगास्पोर रहते हैं इसमें। तो यहाँ पे पहला माइटोसिस एक तरीके से नहीं हो रहा है क्योंकि दो माइक्रो दो मेगास्पोर फंक्शनल हैं। इन दोनों मेगा फंक्शनल मेगास्पोर में अलग अलग माइटोसिस हुआ और दोनों एंड पे दो दो न्यूक्लियस बन गए। फिर दूसरा माइटोसिस हुआ, दो से चार न्यूक्लियस बन गए। फिर वही है, एक न्यूक्लियस ऊपर से माइग्रेट होके और एक न्यूक्लियस नीचे से माइग्रेट होके सेंटर में आ गया और उसने सेंटर सेल बना ली। और फिर चैलेजल एंड पे तीन आ, क्या बन गई, एंटीपोडियल सेल बन गई और micropyle एंड पे दो सिनर्जिड और एक एग सेल बन गई। टेट्रास्पोरिक टाइप में चार चारों मेगास्पोर फंक्शनल हैं, तो फाइनली बस एक ही माइटोसिस होता है। एक माइटोसिस की वजह से चार से आठ न्यूक्लियस बन जाते हैं। वही है आठ में ऊपर वाले चार में से एक और नीचे वाले चार में से एक जो न्यूक्लियस है वो सेंटर में आ जाता है माइग्रेट होके और सेंटर वाली सेल बना लेता है। और फिर चैलेजल एंड पे तीन एंटीपोडियल सेल और micropyle एंड पे दो सिनर्जिड और एक एग सेल बन जाती है। सो ये टोटल चार टाइप के यहाँ पे हमने डिस्कस किए हुए हैं plants on the basis of megasporogenesis. ठीक है, ऐसा नहीं है कि यही सिर्फ चार टाइप्स हैं, और भी बहुत सारे टाइप्स हैं, इनकी भी आ, आप और भी ज़्यादा डिविजन्स हैं आपस में। ठीक है, but we don't we will not go into so much detail.
So
Next topic जो हमें स्टडी करना है वो आता है Pollination. ठीक है, Pollination क्या होता है? Transfer of pollen grain from anther to stigma of the same flower और different flower on the same plant और डिफरेंट प्लांट। ठीक है, तो ये है हम Pollination की डेफिनेशन। अगर Pollination के डिवीजन के बारे में बात करें कि Pollination कितने टाइप का होता है, तो बेसिकली Pollination दो टाइप का होता है, सेल्फ Pollination और क्रॉस Pollination. जब एक सेम प्लांट के अंदर ही Pollination हो रहा है, प्लांट सेम है या फिर सेम फ्लावर है, ये प्लांट की जगह मैंने मैन बना दिया। सो ये फ्लावर है, ये प्लांट है, ये उसकी रूट्स हैं, ये लीफ है, ठीक है। तो अगर एक ही प्लांट पे दो अलग-अलग फ्लावर्स के बीच में अगर Pollination हो रहा है या सेम प्लांट का सेम फ्लावर का सेम फ्लावर से Pollination हो रहा है, तो ये दो टाइप का सेल्फ Pollination होता है। तो ऑटोगेमी वो प्रोसेस है जब फ्लावर सेम रहता है, एक फ्लावर का एक फ्लावर में का जो एंथर है उससे पोलन ग्रेन उसी सेम फ्लावर के स्टिग्मा पे गिरता है। ऑटोगेमी को इनेबल करने के लिए plants
ए प्लांट से पोलन ग्रेन गया और वो बी प्लांट के स्टिग्मा पे गिर गया,
तो उसके उस केस को जीनोगेमी कहते हैं। तो सेल्फ Pollination का वो पार्ट जिसमें कि फ्लावर सेम रहता है उस पार्ट को, उस टाइप को ऑटोगेमी कहते हैं। इसके अलावा जीटेनोगेमी और जीनोगेमी दोनों को एलोगेमी कहते हैं, जिसमें फ्लावर तो चेंज हो रहे हैं एटलीस्ट, ठीक है। सो ये बहुत बेसिक सा क्लासिफिकेशन है Pollination का। You must have read it in to small classes, ठीक है। तो ये जो मैंने अभी अभी एक्सप्लेन कराया, एक्सप्लेन किया, वही सब मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। तो अगर आपको ये नोट्स जो हैं मेरे चाहिए आ, तो आप मेरी वेबसाइट पे जाके विजिट कर सकते हैं। मेरी वेबसाइट का नाम यहाँ पे लिख रखा है पीछे बुक मार्क में। This is W W W dot learn sciences, ठीक है। साइंस नहीं है, साइंसेज है ये, एस है उसके आगे, learn sciences online dot com. तो ये मेरी वेबसाइट है, इस पे आप जाके वेरियस टॉपिक्स के बारे में पढ़ पढ़ सकते हैं। मैं रेगुलरली ब्लॉग लिखती हूँ, प्लस टॉपिक से रिलेटेड मॉक टेस्ट वगैरह अगर आप देना चाहते हैं तो आप ज़रूर से दे सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है मोड ऑफ क्रॉस Pollination। तो क्रॉस Pollination के क्या-क्या मोड रहेंगे, कितने टाइप का क्रॉस Pollination होता है। Anemophily means <coughs> excuse me means by air, hydrophily, hydro is water, so by water, entomophily by insect, ornithophily by birds, chiropterophily by bats. तो ये कुछ टाइप हैं और इसमें जूफिली भी आ जाता है बाय एनिमल्स, जैसे कि रेफ्लेशिया फ्लावर का Pollination जो होता है वो एलिफेंट्स की थ्रू होता है। तो कई बड़े-बड़े फ्लावर ऐसे होते हैं जिसमें बड़े एनिमल्स भी इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो फिर वो क्लास हो जाती है जूफिली। <clears throat> तो एक एक करके हम ये डिस्कस कर लेते हैं।
तो जो एनिमोफिलस की फ्लावर की बात करूं तो एनिमोफिलस फ्लावर जो होते हैं कलरलेस होते हैं, ओडरलेस होते हैं, नेक्टरलेस होते हैं। देखो कोई भी प्लांट जिसका Pollination किसी भी फिजिकल फैक्टर के थ्रू हो रहा है, चाहे वो वाटर हो चाहे वो विंड हो, तो वो फ्लावर्स जो होते हैं वो हमेशा कलरलेस, ओडरलेस और नेक्टरलेस ही होते हैं, क्योंकि प्लांट फिर कलर, ओडर और नेक्टर प्रोड्यूस करने में अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करता, क्योंकि एयर और वाटर तो फिजिकल कंपोनेंट्स हैं, they need not to be attracted. ठीक है, कलर, ओडर और नेक्टर की जरूरत तब पड़ती है जब किसी को अट्रैक्ट करना हो, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करना हो या बर्ड को अट्रैक्ट करना हो। ठीक है, तो जो अगर एयर पॉलिनेटेड फ्लावर है या वाटर पॉलिनेटेड फ्लावर है तो वो हमेशा कलरलेस, ओडरलेस और नेक्टरलेस ही होंगे। अब एयर से पॉलिनेटेड फ्लावर है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें स्टिग्मा जो होगा वो हैंगिंग हो, ये सॉरी ये जो फिलामेंट होगा एंथर का वो इस तरीके से लॉन्ग होगा और लूज होगा, ताकि जो एंथर है वो बाहर इस तरीके से हैंग करते रहे और बहुत आसानी से जो पोलन ग्रेन है वो एयर में स्प्रेड हो सके। ठीक है, प्लस जो स्टिग्मा होगा वो इस तरीके से फीदरी होगा, बाहर की तरफ हैंग कर रहा होगा ताकि वो कैप्चर कर सके, जो हवा में पोलन ग्रेन है उन्हें कैप्चर कर सके, कैच कर सके। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल हो गए coconut palm, date palm, maize and many grasses. अगर हाइड्रोफाइल्स की अगर हम बात करते हैं तो हाइड्रोफाइट्स में भी जो फ्लावर होते हैं उनके जो वो कलरलेस और ओडरलेस होते हैं, सेम है। स्मॉल इनकॉन्स्पिशियस इनकॉन्पिक्यूअस होते हैं, क्योंकि इतने अट्रैक्टिव फ्लावर्स की जरूरत क्या है जब किसी चीज को अट्रैक्ट ही नहीं करना, तो water need not to get attracted. ठीक है, तो ये और ये स्पेशल करेक्टर ये है कि लाइट और नॉन वेटेबल पोलन ग्रेन्स होते हैं। नॉन वेटेबल मतलब कि गीले नहीं होने चाहिए पोलन ग्रेन, खराब नहीं हो जाने चाहिए, और लाइट हो ताकि वो वाटर की सरफेस पे आराम से फ्लोट कर सकें। और जो स्टिग्मा होते हैं लॉन्ग और स्टिकी होते हैं ताकि जो वाटर की सरफेस पे पोलन ग्रेन तैर रहे हैं, फ्लोट कर रहे हैं, उन्हें आराम से वो स्टिग्मा जो है वो कैच कर सके। ठीक है, सो एपी हाइड्रोफिली, हाइड्रोफिली का एक सब टाइप है एपी हाइड्रोफिली, जब वो, जो Pollination है वो वाटर की सरफेस पे होता है। तो वाटर पॉलिनेटेड फ्लावर के एग्जांपल है Vallisneria, Hydrilla, Elodea. Lotus although hydrophyte है लेकिन फिर भी वो, वो हाइड्रोफिलस फ्लावर नहीं है, उसका Pollination पानी की हेल्प से नहीं होता। Lotus is an entomophilous flower जिसमें insect use to help it in the pollination, और इसीलिए lotus इतना ब्राइटली कलर्ड होता है टू अट्रैक्ट द इंसेक्ट। तो आप किसी फ्लावर के बारे में अगर आपको समझ, आप किसी फ्लावर को देखो, वो फ्लावर अट्रैक्टिव है, ब्यूटीफुल कलर है उसमें, तो आप तुरंत समझ जाओ कि इधर वो इंसेक्ट से पॉलिनेट हो रहा है या फिर उसे बर्ड पॉलिनेट करें। अच्छा, बर्ड और इंसेक्ट के Pollination में भी एक बहुत अच्छा डिफरेंस होता है कि जो बर्ड पॉलिनेटेड फ्लावर होते हैं ना, उसमें इस तरीके से ट्यूब सी बनी होती है ताकि बर्ड की बीक आराम से नीचे तक चला जाए नेक्टर सक करने के लिए। और जो इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर होते हैं ना, वो इस तरीके से इस तरीके से होते हैं, सरफेस पे होते हैं, क्योंकि इंसेक्ट को इतने अंदर तक घुसने की जरूरत नहीं है, वो ऊपर ही आराम से बैठ के नेक्टर सक कर सकता है। तो आप किसी फ्लावर को बाहर से देख के भी बहुत आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि इसका जो Pollination है वो किस एजेंट से हो रहा है, बस थोड़ी सी ध्यान से देखने की जरूरत है। तो एंटेमोफिलस फ्लावर, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जो इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर होते हैं वो ब्राइटली कलर्ड होते हैं, शोई होते हैं, ओडर प्रोड्यूस करते हैं, नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं ताकि इंसेक्ट उनकी तरफ अट्रैक्ट हो, उनके पास आए इंसेक्ट, उनसे नेक्टर सक करने के लिए उन पे बैठे और फिर जो पोलन ग्रेन है उसकी लेग्स पे चिपक जाए और फिर वही सेम इंसेक्ट जब किसी दूसरे फ्लावर पे विजिट करे तो वो पोलन ग्रेन उस दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा तक चले जाए। तो ये जो प्लांट है ये भी बहुत फ्री में आपको कोई चीज़ नहीं देते हैं। आप सोचते हो फ्री में ही आपको सुंदर सुंदर फूल दे रहे हैं, नहीं, इनका सुंदर फूल के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है कि इन्हें अपना Pollination कराना है। <laughs> खैर, वैसे plants हमें बहुत कुछ देते हैं, उसके बदले में हम उन्हें कुछ भी नहीं देते हैं और उन्हें काट भी देते हैं। खैर, then next है pollen grains are spiny and sticky and heavy, ताकि वो अटैच रह सकें इंसेक्ट की सरफेस से और जब इंसेक्ट उड़ता है हवा में तो वो आसानी से गिर ना जाए। ठीक है, स्टिग्मा स्टिकी होते हैं ताकि जो पोलन ग्रेन टाइटली अटैच्ड है इंसेक्ट से तो वो स्टिक हो जाए उससे, स्टिग्मा से। ऐसा नहीं है कि वो उधर ही इंसेक्ट के संग ही घूमता रहे और स्टिग्मा पे गिरे ही ना, तो फिर कोई फायदा नहीं है, स्टिग्मा पे तो उसे गिरना चाहिए। तो स्टिग्मा भी स्टिकी होते हैं ताकि वो उस पोलन ग्रेन को टाइटली अपने से चिपका सके and they produce nectar. Next है ऑर्निथोफिलस फ्लावर। तो जैसा कि मैंने बताया था ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है इनमें, तो आप यहाँ पे इस फ्लावर में देख सकते हो, ये जो बर्ड है इसकी बीक के शेप की इसकी फ्लावर की ट्यूब है। तो जो इसका पॉलिनेटर है, जो प्लांट है, उसने फ्लावर भी उसी तरीके से अडेप्ट कर रखा है। तो पॉलिनेटर के अकॉर्डिंग फ्लावर प्रोड्यूस हो रहे हैं। ठीक है, ब्राइटली कलर्ड होते हैं, लीथरी, लीदरी फ्लोरल पार्ट्स होते हैं, abundant of watery nectar produce करते हैं और एडिबल उनके पार्ट्स जो होते हैं एडिबल होते हैं ताकि बर्ड्स उन्हें खा सकें। लेकिन सेंट नहीं होती इनमें, किसी की तरीके की खुशबू नहीं होती। क्यों? क्योंकि जो बर्ड्स हैं दे कैन नॉट स्मेल, तो again they don't waste their energy in producing any unuseful thing.
ठीक है। कायरेप्टोफिलस फ्लावर, तो कायरेप्टोफिलस फ्लावर स्पेशली नाइट में ब्लूम करते हैं। क्यों नाइट में ब्लूम करते हैं? क्योंकि उनका जो पॉलिनेटर है बैट, वो नाइट टाइम में ही तो बाहर आता है, तो दिन में ब्लूम करके क्या करेंगे, तो वो नाइट में ब्लूम करते हैं और वाइट कलर के होते हैं क्योंकि रात में कोई कलर दिखता नहीं है। ठीक है, डिम लाइट में कोई कलर नहीं दिखता, एक फैक्ट है ये, क्योंकि हमारी आई में, हमारी आई में रॉड्स और कोन्स दो टाइप की सेल्स होती हैं। कॉन्स ब्राइटली कलर ब्राइट कलर्स को ऑब्जर्व कर सकती हैं और रॉड्स जो है वो डिम लाइट में वर्क करती हैं। तो ये केवल ब्लैक एंड वाइट विजन देती हैं। तो मोस्टली मैमल्स में सेम ही रहता है। और प्लस जो बैट्स होते हैं वो तो अंधे होते हैं, दे कैन नॉट सी। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा नॉलेज है, ह्यूमंस के बारे में थी, ये बैट्स के बारे में नहीं थी ऑब्वियसली। बैट्स तो अंधे होते हैं तो उन्हें फ्लावर ही नहीं दिखते तो कलर क्या दिखेंगे, लेकिन वो सूंघ जरूर सकते हैं, इसीलिए ये स्मेल बहुत अच्छी प्रोड्यूस करते हैं ताकि बैट सूंघे इन्हें और खींचा चला जाए, खींचा चला जाए। और इस तरीके से ये जो फ्रूट ईटिंग बैट्स होते हैं, they help in the pollination of chiroptophilous flowers. ठीक है, now out breeding devices. Out breeding devices क्या होते हैं? प्लांट में कुछ ऐसी एडेप्टेशंस होती हैं जो कि सेल्फ Pollination को रोकती हैं और क्रॉस Pollination को प्रमोट करती हैं। तो पहली बात तो ऐसा क्यों होना जरूरी है, क्रॉस Pollination होना क्यों जरूरी है, सेल्फ Pollination होना क्यों रोकना चाहिए? देखो, जब हम सेक्सुअल reproduction की बात कर रहे हैं तो सेक्सुअल reproduction में इसकी स्पेशलिटी क्या है? मेल गैमीट और फीमेल गैमीट, ये मेल गैमीट है और ये फीमेल गैमीट है। तो सेक्सुअल reproduction की खासियत क्या है? मेल गैमीट और फीमेल गैमीट का फर्टिलाइजेशन होता है, एज अ रिजल्ट जाइगोट बनता है। तो ये फर्टिलाइजेशन क्यों होना जरूरी है? ताकि डीएनए रिकॉम्बिनेशन हो सके, डीएनए में वेरिएशन आ सके। ठीक है, तो क्योंकि मेल गैमीट का डीएनए अलग होगा और फीमेल गैमीट का डीएनए अलग होगा, तो जाइगोट जो होगा एक तरीके से रिकॉम्बिनेंट डीएनए होगा, उसमें और अदर वेरिएशन होगी, उसमें आधे करेक्टरिस्टिक अपने मेल पेरेंट से आए होंगे और आधे करेक्टरिस्टिक अपने फीमेल पेरेंट के आए होंगे। ठीक है, लेकिन अगर सेल्फ Pollination होता है प्लांट में तो सेक्सुअल reproduction का कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं रह जाता, क्योंकि मेल और फीमेल गैमेट एक ही प्लांट के प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो जब मेल और फीमेल गैमेट एक ही प्लांट से प्रोड्यूस हो रहे हैं तो वो डीएनए तो सेम ही रहेगा, और इधर भी डीएनए रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ तो क्लोन ही बनेगा। तो फिर सेक्सुअल reproduction में इतनी एनर्जी क्यों वेस्ट करनी?
तो इसलिए आउटब्रीडिंग डिवाइसेस वो डिवाइसिंग डिवाइसेस होते हैं किसी प्लांट में जो कि उसके सेल्फ Pollination को रोकते हैं और क्रॉस Pollination को प्रमोट करते हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा डीएनए रिकॉम्बिनेशन हो सके और डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज प्रोड्यूस हो सके। ठीक है, तो उसमें से पह-, सबसे पहला है डाइक्लिनी, यानी यूनिसेक्सुअलिटी, यानी फ्लावर ही यूनिसेक्सुअल होता है, ना सेम फ्लावर में बोथ सेक्सेस होंगी और ना ही सेल्फ Pollination होगा। लेकिन एक प्लांट में, एक प्लांट में अगर ये फीमेल फ्लावर है और ये अगर मेल फ्लावर है तो जिटेनोगेमी भी तो हो सकता है, उस केस में भी डीएनए रिकॉम्बिनेशन नहीं होगा क्योंकि प्लांट तो अल्टीमेटली सेम है, डीएनए ऑल ओवर सेम ही होगा। तो फिर, फिर आता है prepotency. Prepotency, pollen grain of another flower germinate more rapidly over the stigma than the pollen grain of the same flower. मतलब कि अगर एक फ्लावर है, उस फ्लावर में पे सेम प्लांट का पोलन ग्रेन गिरा है और डिफरेंट प्लांट का पोलन ग्रेन गिरा है, तो ये डिफरेंट प्लांट का पोलन ग्रेन जल्दी से जर्मिनेट हो जाएगा, जल्दी से pollen tube बना लेगा और इसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी फर्टिलाइजेशन की, इसकी प्रोबेबिलिटी घट जाएगी फर्टिलाइजेशन की। तो इससे अगेन जो है डीएनए रिकॉम्बिनेशन होगा और वेरिएशन प्रोड्यूस होंगी। तो ये प्रीपोटेंसी होती है एप्पल में और ग्रेप में। सेल्फ स्टेरिलिटी, सेल्फ स्टेरिलिटी यहाँ पे जर्मिनेट होगा ही नहीं, सेम फ्लावर का जो पोलन ग्रेन है, सेम फ्लावर के या सेम प्लांट का जो पोलन ग्रेन है, सेम प्लांट के, अ, स्टिग्मा पे जर्मिनेट ही नहीं होगा। सेल्फ स्टेरिलिटी है इसकी, खुद के लिए स्टेरिलिटी है, खुद से खुद जर्मिनेट ही नहीं होगा। जैसे ये फ्लावर है, ये दूसरा फ्लावर है, आप तीन केस देखते हैं। ये पोलन ग्रेन इस फ्लावर का है, ये यहाँ पे गिरा, ये हो गया जिटेनोगेमी, ये हो गया ऑटोगेमी और ये हो गया जीनोगेमी। ये अदर फ्लावर से, अदर प्लांट के फ्लावर से आया हुआ पोलन ग्रेन है। तो ये दोनों जर्मिनेट नहीं होंगे, pollen tube नहीं बना पाएंगे और ये वाला पोलन ग्रेन जो कि अदर प्लांट से आया है ये जर्मिनेट होगा, pollen tube बनाएगा और फर्टिलाइजेशन करेगा। तो इस पार्ट को बोलते हैं सेल्फ स्टेरिलिटी। नेक्स्ट है हेटेरोस्टाइली। स्टाइल की जो है, अ, लेंथ डिफरेंट डिफरेंट होती है। कई केसेस में स्टाइल बहुत लंबी होती है, ठीक है, और एंड्रोसियम काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं, एंड्रोसियम का फिलामेंट काफ़ी छोटा-छोटा होता है, तो ये पोलन ग्रेन जो है ऊपर तक नहीं जाते हैं, रादर ये कहीं दूसरे फ्लावर के ऊपर चले जाते हैं। कई फ्लावर में स्टाइल बड़ी छोटी सी होती है पोलन के, ये इसके एंथर के स्टिग्मा काफी बड़े-बड़े होते हैं, एंथर के फिलामेंट्स काफी बड़े-बड़े होते हैं, तो उस केस में भी मोस्ट ऑफ द केसेस में पोलन ग्रेन जो है वो क्रॉस Pollination प्रेफर करता है। हर्कोगेमी, हर्कोगेमी में क्या होता है कि स्टिग्मा के ऊपर एक हुड सा होता है जो उसको कवर करके रखता है, यानी एक कोई बैरियर होता है between the anther and the stigma of a flower. तो सपोज ये फ्लावर है, इसका स्टिग्मा है और ये एंथर है, तो इनके बीच में कोई बैरियर होगा, कुछ हुड होगा जो इस पोलन ग्रेन को प्रिवेंट करेगा from falling down on the stigma of the same flower. तो इसको हार्कोगेमी कहते हैं। डाइकोगेमी, डाइकोगेमी में दो केसेस आते हैं, प्रोटेंड्री, प्रोटोगाइनी। प्रोटेंड्री में एंड्रोशियम पहले मेच्योर हो जाते हैं, तब तक गाइनोशियम मेच्योर ही नहीं हुई होती है, तो जो पोलन ग्रेन है वो अगर उस गाइनोशियम पे गिर भी जाए तो जर्मिनेट नहीं होंगे क्योंकि गाइनोशियम मेच्योर ही नहीं हुई है, तो ऑब्वियसली वो किसी दूसरी गाइनोशियम पे जर्मिनेट होंगे। प्रोटोगाइनी में गाइनोशियम तो मेच्योर हो गई, प्रोटोगाइनी, प्रोटो यानी पहले, गाइनी यानी गाइनोशियम, तो गाइनोशियम तो मेच्योर हो गई लेकिन एंड्रोशियम मेच्योर नहीं हुए, तो क्योंकि एंड्रोशियम मेच्योर नहीं हुए तो पोलन ग्रेन अभी तक बने ही नहीं है और गाइनोशियम ऑलरेडी फर्टाइल हो चुकी है, तो वो किसी और पोलन ग्रेन को ऑब्वियसली जर्मिनेट करवा लेगी अपने ऊपर। तो ये कुछ आउटब्रीडिंग डिवाइसेस हैं जो कि हेल्प करते हैं प्लांट की in favouring the cross pollination. उसके बाद नेक्स्ट आता है artificial pollination. So artificial pollination वो मेथड है जिसमें जो ह्यूमन है वो अपना इंटरफेयर करता है इन द Pollination. जब भी ह्यूमन ने मेल और फीमेल प्लांट सेलेक्ट करके रखे हैं और वो चाहता है कि बेसिकली इन दोनों के बीच में ही Pollination हो, क्योंकि उसे किसी तरीके का हाइब्रिडाइजेशन या कोई एक्सपेरिमेंट करना है, तो उस केस में ये आर्टिफिशियल Pollination हेल्प करता है। तो जब जेनेटिक्स पढ़ेंगे, वहाँ मेंडल के एक्सपेरिमेंट पढ़ेंगे, देन यू विल अंडरस्टैंड कि why this artificial pollination is needed. ठीक है, तो और जेंडल, मेंडल, मेंडल ने भी किस, किसने सारे आर्टिफिशियल Pollination कराए होंगे to perform many experiments related with genetics. ठीक है, तो सबसे पहला प्रोसेस होता है सिलेक्शन, कि अपने डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक वाले plants को सेलेक्ट कर लो। फिर इमैस्कुलेशन, जिस फ्ला-, जिस फ्लावर को आपको as a female flower behave कराना है उसके स्टेमन रिमूव कर दो ताकि किसी भी तरीके के सेल्फ Pollination की कोई संभावना ही ना रहे।
फिर बैगिंग, उसके फीमेल पार्ट को कवर कर दो एक ट्रांसपेरेंट बैग से ताकि आ, किसी अनवांटेड क्रॉस Pollination की संभावना ना हो। फिर कलेक्शन ऑफ पोलन ग्रेन, तो जो डिजायर्ड मेल प्लांट है उसके पोलन ग्रेन को कलेक्ट करना, देन उसको पोर करना on the selected female flower and then cover the gynoecium again, so that एक बार हमने पोलन ग्रेन डाल दी उसके बाद कोई और अनवांटेड पोलन ग्रेन आके उस पर जर्मिनेट ना हो जाए। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये आर्टिफिशियल Pollination करा कहलाता है। ऐसा करने से हमारे डिजायर्ड करेक्टरिस्टिक वाले जो मेल और फीमेल फ्लावर हैं या मेल और फीमेल प्लांट हैं उनके करेक्टरिस्टिक वाली जनरेशन हम ऑब्टेन कर सकते हैं। नेक्स्ट है pollen pistil interaction. So pollen और पिस्टल की इंटरेक्शन कैसे होती है, किस तरीके से पोलन पिस्टल के ऊपर जर्मिनेट करता है। तो ये एक डायनामिक प्रोसेस है जिसमें पोलन रिकॉग्निशन होता है। सबसे पहले तो देखो, अगर rose का फ्लावर है तो इसको ज़रूरी नहीं है ना कि इसके ऊपर rose के पोलन ग्रेन ही आके गिरे, ठीक है। वो इंसेक्ट पहले किसी और फ्लावर पे भी जा चुका होगा, मान लो वो हिबिस्कस पे विजिट करके आया होगा और उसके पैरों में हिबिस्कस के पोलन ग्रेन लगे होंगे, तो फिर वो हिबिस्कस के पोलन ग्रेन जब rose के ऊपर आके गिरते हैं तो क्या वो हिबिस्कस के पोलन ग्रेन rose के ऊपर जर्मिनेट होंगे? नहीं। वैसे rose तो मैंने एक बहुत गलत एग्जाम्पल ले लिया है क्योंकि rose में तो सेक्सुअल reproduction होता ही नहीं है, होता है पर वाइबल सीड नहीं बनते। खैर हाँ ठीक है, एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। तो हिबिस्कस के पोलन ग्रेन क्या rose के ऊपर जर्मिनेट होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे। तो कैसे rose को कैसे पता चल रहा है कि वो हिबिस्कस के पोलन ग्रेन है? तो सबसे पहले तो पोलन रिकॉग्निशन होता है, इनके कुछ केमिकल्स होते हैं जो कि एक दूसरे के कंपैटिबल होने चाहिए और जब वो केमिकल कंपैटिबल होते हैं तभी जाके जो पोलन ग्रेन है वो जर्मिनेट करता है। तो सबसे पहले तो Pollination होता है। Pollination के बाद पोलन अडहेर अडहेर होता है on the surface of style या स्टाइल स्टिग्मा। तो स्टिग्मा पे जब वो अडहेर हो गया, चिपक गया, तो उसके बाद फिर पोलन का हाइड्रेशन होता है, ठीक है। पोलन का हाइड्रेशन मतलब पोलन वाटर अब्सॉर्ब करता है और वाटर अब्सॉर्ब करने के बाद पोलन जर्मिनेट करता है। लेकिन ये सब तभी होता है जबकि इंटरैक्ट कर लिया है पोलन और पिस्टल ने और वो दोनों आपस में कंपैटिबल हैं। कंपैटिबिलिटी के बाद ही ये सारा प्रोसेस जो है वो फॉलो होता है, ठीक है। फिर जब पोलन जर्मिनेट हो गया तो pollen tube स्टिग्मा में एंटर करेगी, फिर स्टाइल के थ्रू ग्रो करेगी, फिर अल्टीमेटली ovule और embryo sac में एंटर करेगी और अल्टीमेटली जो क्या होगा, डबल फर्टिलाइजेशन होगा। सो so, ये जो पूरा प्रोसेस है ये क्या कहलाता है, पोलन पिस्टल इंटरैक्शन।
नेक्स्ट है फर्टिलाइजेशन। सो फर्टिलाइजेशन वो प्रोसेस है जिसमें जो मेल और फीमेल गैमीट्स हैं वो आपस में फ्यूज होते हैं और एज अ रिजल्ट जाइगोट बनता है, ठीक है। plants में साइफोनोगेमी होती है। साइफोनोगेमी वो कंडीशन है जब एक ट्यूब जो है वो मेल गैमीट को डिलीवर करती है अप टू फीमेल गैमीट, क्योंकि अगर हम देखें तो मेल गैमीट भी मोटाइल नहीं है, मेल गैमीट भी जस्ट एक न्यूक्लियस है एक, ठीक है, वो भी मोटाइल नहीं है, उसको भी मूव कर ट्यूब है, ये pollen tube ultimately deliver कर रही है मेल गैमीट को up to the female gamete, ठीक है। तो क्योंकि ये ट्यूब की हेल्प से हो रहा है तो इसलिए इस प्रोसेस को साइफोनोगेमी कहते हैं। लोअर plants में मेल गैमीट अलग वाटर में छोड़ दिए जाते हैं, फीमेल गैमीट अलग वाटर में छोड़ दिए जाते हैं और दोनों गैमीट्स वाटर के अंदर ही मिल जाते हैं, तो उसे हाइड्रोगेमी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ट्यूब की हेल्प से हो रहा है तो ये साइफोनोगेमी है, ठीक है। फिर जो pollen tube होती है it eats its way through the solid part of stigma and style. तो जो स्टिग्मा और स्टाइल होते हैं वो हॉलो नहीं होते, वो सॉलिड होते हैं, लेकिन pollen tube ऐसे एंजाइम, हाइड्रोलिटिक एंजाइम रिलीज करती रहती है कि वो बीच में आने वाली सेल्स को डीजनरेट करती रहती है और अपना रास्ता खुद बनाती जाती है, ठीक है। वो एंजाइम कौन कौन से होते हैं? Pectinase and other hydrolytic enzymes. फिर pollen tube travels intercellularly and chemotropically along the concentration gradient of calcium ion, calcium boron inositol sugar complex. अब देखो जैसे कि सो सपोज ये है स्टिग्मा, ये है लंबी सी स्टाइल और ये है ओवरी, ठीक है, और ये ओवरी में है ovule, ये embryo sac, ठीक है। अब पोलन ग्रेन यहाँ पे आके स्टिग्मा में पे गिरा, तो pollen tube को कैसे पता चला कि उसे इधर ही जर्मिनेट होना है? वो इधर से भी तो निकल सकती थी, हवा में भी तो निकल सकती थी, पर वो हवा में तो नहीं निकलती, वो वहीं निकलती है जहां से वो स्टिग्मा के या कांटेक्ट में होती है। ये जो मूवमेंट है इसे कीमोट्रॉपिक मूवमेंट बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> Tropic movement वो मूवमेंट होती है जो किसी भी प्लांट पार्ट की होती है in the response of any external stimuli, और वो एक्सटर्नल स्टिमुलाई जब कोई केमिकल होता है तो ऐसी ट्रॉपिक मूवमेंट्स को कीमोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। और ये केमिकल कौन सा है? Carbon, boron, inositol, sugar complex.
ठीक है, तो ये इस, इस केमिकल के ग्रेडियंट की तरफ केमिकली मूव करती जाती है और अल्टीमेटली कहाँ तक पहुँच जाती है, up to the embryo sac and finally to the male female gamete. <clears throat> ठीक है, pollen tube के मोड, एंट्री के मोड कौन कौन से होते हैं? पोरोगेमी, जबकि वो माइक्रो, micropyle से एंटर करती है। चैलेजोगेमी, जब से, जब वो chalaza की सेल को ब्रेक करती हुई एंटर कर जाती है। और मीजोगेमी किसी भी पॉइंट पे बिटवीन, अ, micropyle और chalaza, उनके बीच का कोई भी पॉइंट सेलेक्ट करके वहाँ से एंटर कर जाती है। अगर हम इसका डायग्राम देखें, सो ये डायग्राम आपको बहुत क्लियरली एक्सप्लेन कर देगा। जब pollen tube पोर से, माइक्रोपोल से एंटर कर रही है तो पोरोगेमी, chalaza से एंटर करती है तो चैलेजोगेमी, और बीच में से कहीं से एंटर कर जाती है तो मीजोगेमी। तो ये pollen tube के एंट्री के मेथड्स हैं। Next is double fertilization and triple fusion. हाँ, आज के लिए आई गेस इतना ही बहुत है। मैं भी थक गई हूँ, तुम भी थक गए होंगे, सो टेक रेस्ट। और ये हम डिस्कस करेंगे मेरी नेक्स्ट क्लास में, जो आपको मिलेगी सैटरडे को। तो अंटिल देन स्टे ट्यून्ड। अब मेरे अपडेट्स को देखते रहो, मेरी वेबसाइट पे ज़रूर विजिट करते रहो, टॉपिक्स पढ़ते रहो, and all the best for your boards exam.
आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब मत करना भूलना और बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस कर देना, वरना मेरे आगे के वीडियो कैसे देख पाओगे। और प्लीज़ मेरे पेज को जो कि, अ, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे भी है, उससे ज़रूर लाइक कर देना। ये मेरा यूट्यूब चैनल है और ये मेरा फेसबुक पे पेज है W W W dot Facebook dot com slash learn sciences online. और जो इंस्टाग्राम पे मेरा पेज है उसका आईडी है learn sciences online dot com one, ठीक है। और मेरी वेबसाइट जाके ज़रूर विजिट करना, आपको बहुत इंटरेस्टिंग बायोलॉजी से रिलेटेड टॉपिक्स वहाँ पे पढ़ने के लिए मिलेंगे, डिफरेंट मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे जो कि आपकी प्रैक्टिस कराएँगे, आपको नीट के लिए प्रिपेयर कराएँगे।
आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब मत करना भूलना और बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस कर देना, वरना मेरे आगे के वीडियो कैसे देख पाओगे। और प्लीज़ मेरे पेज को जो कि इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे भी है उससे ज़रूर लाइक कर देना। ये मेरा यूट्यूब चैनल है और ये मेरा फेसबुक पे पेज है www.facebook.com/learnsciencesonline। और जो इंस्टाग्राम पे मेरा पेज है उसका आईडी है learn sciences online dot com one, ठीक है। और मेरी वेबसाइट जाके ज़रूर विजिट करना, आपको बहुत इंटरेस्टिंग बायोलॉजी से रिलेटेड टॉपिक्स वहाँ पे पढ़ने के लिए मिलेंगे, डिफरेंट मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे जो कि आपकी प्रैक्टिस कराएंगे, आपको नीट के लिए प्रिपेयर कराएंगे।